Drone drone drone. अभी एक ड्रोन ऐसा इन्वेंशन है, ये पूरे दुनिया में तहलका मचा दिया है। अब चाहे आप फोटोग्राफर हो या वीडियोग्राफर हो या मेरी तरह हाइब्रिड शूटर हो, अब हर तीसरे बंदे के पास एक ड्रोन तो होता ही होता है। अब पाँच साल पहले बात करें तो ड्रोन को ख़रीदना एक डर भी रहता था और एक ड्रीम भी रहता था, लेकिन आजकल ये इंडिया में ईजीली अवेलेबिलिटी की वजह से हर किसी के पास है। उसका रीज़न ये नहीं है कि बस गियर एक्विजिशन के ऊपर है, इसका रीज़न ये भी है कि एक अनोखा कंपोजिशन और फ्रेमिंग मिलता है जो कि शायद कोई देखा नहीं होता है, जो कि पहले ज़माने में एक एरियल शॉट लेने के लिए हेलीकॉप्टर का यूज़ किया जाता था। आज ये अनमैन्ड क्राफ्ट ईजीली आपको वो पर्सपेक्टिव दे देता है, क्योंकि हर कोई इंसान तो इजीली ऊपर जाके फ़ोटो एक देख नहीं सकता, ये एक व्यू देख तो नहीं सकता। अब किसी के पास अगर ड्रोन हो तो वो व्यू इजीली मिल जाता है। तो दोस्तों, मेरा नाम है Amit Padhi, the layman photographer, और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। और इस वीडियो के थ्रू से मैं आपको आज एक ड्रोन के बारे में इन डेप्थ वीडियो बनाऊंगा और उसको स्टार्ट कैसे करते हैं, चलाते कैसे हैं, कैसे मेरे सीक्रेट टाइप के जो एंगल रहते हैं या फिर मेरे मूवमेंट्स रहते हैं जिसके थ्रू से मैं अपने बहुत ही सुंदर सुंदर फुटेज निकाल पाता हूँ। So just keep watching this video, आपको ड्रोन के बारे में बहुत ही नॉलेज मिलने वाला है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा चीज़ बताता हूँ। अगर आप अपना ड्रोन नेक्स्ट परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं ऊपर लिंक दे रहा हूँ, मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है कि आपको कौन सा ड्रोन लेना चाहिए। वैसे आपको ये भी बता दूं कि कंपनी बहुत सारे हैं ड्रोन्स की, लेकिन मेरा जो पर्सनल फेवरेट है और ये ड्रोन मार्केट को जो डोमिनेट करके रखा है और उसके सर्विसेज भी अच्छे मिलते हैं, वो है DJI की। तो आप जाके उस वीडियो को देखिए, आपको ईजीली आइडिया हो जाएगा कि आपको कौन सा ड्रोन लेने से बेहतर रहेगा। तो पहले नंबर पॉइंट पे हम आते हैं और जिसके बारे में बात करते हैं वो है द बॉक्स कंटेंट.
बॉक्स में मिलता क्या है, जब आप पहली बार एक बॉक्स खरीदते हो तो मैं ज़्यादा उसके बारे में नहीं बताऊंगा कि बॉक्स कैसा दिखता है क्या नहीं दिखता है, लेकिन आपको सीधा सीधा बताऊंगा बॉक्स के अंदर एक बैग मिलता है, अच्छा खासा बैग मिलता है, जिसके अंदर ही ड्रोन, रिमोट, उसकी एक्सेसरीज सारे पैक होके आते हैं। तो ये जो आपको दिखा रहा हूँ अभी, ये बढ़िया सा बैग है और ये लेदर फिनिश पे रहता है और काफ़ी वेदर प्रूफ भी रहता है। अगर बारिश में भी आप कहीं पर लेके जाते हैं तो कोई इशू तो होने वाला नहीं है। लेकिन जब बैग ओपन करते हैं तब पहले हमें मिलता है एक ड्रोन। आप चाहे वो मिनी कैटेगरी के ले लें या स्मॉल कैटेगरी या मीडियम या कोई भी कैटेगरी के ड्रोन लें, आपको एक ड्रोन पक्का मिलेगा। उसके साथ ही कुछ मिलते हैं बैटरीज और बैटरीज़ के चार्जर। अब चार्जर मेरे पास यहाँ पर मैं रखा नहीं हूँ, लेकिन आपको चार्जर का भी मैं वीडियो लटका दूँगा यहाँ पर, आप देख सकते हैं। उसके साथ एक जो है आरसी, जिसे रिमोट कंट्रोल कहा जाता है, आप चाहे तो एक रिमोट कंट्रोल ख़रीद के आप स्मार्टफोन के साथ अटैच करके भी आप जो देख सकते हैं ड्रोन का व्यू, या फिर आजकल जिसे आर सी N टू भी कहा जाता है, जो कि एक इनबिल्ट डिस्प्ले भी देता है रिमोट के साथ, लेकिन वो थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है। लेकिन आपके पास अगर वो नॉर्मल रिमोट वाला भी लाते हैं तो आपको कोई इशू तो नहीं होने वाला है। अब किसी किसी ड्रोन्स पे N फ़िल्टर के सेट भी देते हैं, तो मेरे पास भी N फ़िल्टर का सेट दिया हुआ है इस ड्रोन के साथ, जिसमें चार फिल्टर्स आते हैं, एक N D सिक्सटीन, एक N डी थर्टी टू और एक N डी एट आता है। तो बेसिकली N डी फिल्टर होता क्या है कि एक्सपोजर को कम करने के लिए काम देता है, क्योंकि इसका जो अपर्चर रहता है वो एफ टू पॉइंट एट रहता है, और किसी किसी मिनी कैटेगरी के जैसे कि DJI mini 3 या 4 प्रो, उसके अपर्चर वन पॉइंट सेवन रहते हैं। तो उसमें N डी फिल्टर अगर आप दिन के टाइम पे उड़ाते हैं तो चाहिए होता है to level up the exposure. अब उसके साथ कुछ वायर्स देते हैं, जैसे कि type C to type C या type C to thunder bolt, ये लाइटनिंग पोर्ट देता है जो कि आईफोन के साथ अटैच होता है। खैर अभी जो 15 सीरीज़ का आईफोन है उसमें भी यूएसबी टाइप सी हो गया है, तो आपके पास अगर type C to type C भी केबल है या अगर नहीं भी है तो इसमें देता है, क्योंकि कभी-कभी ख़राब भी हो जाता है, जैसे कि मेरा ख़राब हुआ है वायर तो आपको बाद में लेना पड़ता है, तो type C to type C wire भी आपको कहीं पर मिल जाएगा। तो ये थे सारे बॉक्स के कंटेंट। और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें आते हैं, जैसे कि एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स आते हैं, जैसे कि रिमोट कंट्रोल के स्टिक्स आते हैं। रिमोट कंट्रोल के स्टिक्स जो हैं वो लटक के ही आते हैं, उसका एक स्पेस दिया रहता है रिमोट के अंदर, आप उसको निकाल के इजीली अनस्क्रू कर सकते हैं, फिर स्क्रू भी कर सकते हैं। तो ये सारे जो चीज़ें हैं ये एक बॉक्स के अंदर आता है जब आप पहली बार अपना ड्रोन ख़रीदते हैं। अब इसका रिमोट जो है ऐसा ही आता है, नीचे प्रोपेलर्स है यहाँ पर, और ऊपर ये एनालॉग्स का जो स्टिक्स जहाँ पर लगने वाला उसका पोजीशन है, और यहाँ पर एंटीना है और एंटीना के साथ साथ ही अभी इंटीग्रेट कर दिया है। पुराने रिमोट्स पे एंटीना अलग रहते थे और स्मार्टफोन होल्डर अलग रहता था, लेकिन अभी इसको जो कर दिया गया है ऐसे खोल के, तो यहाँ पर स्मार्टफोन लगता है और ये एंटीना इटसेल्फ काम करता है। तो और इसके नीचे है ये वायर का कनेक्शन, एक रिमोट के साथ लगता है, एक लगता है कैमरा के साथ। तो अपने को यही वायर निकालना है जो कि अभी स्मार्टफोन के साथ लगने वाला है। तो मैं इसके लिए एक एंड्रॉयड फ़ोन ही यूज़ कर रहा हूँ। तो इसको मैंने यहाँ पर अभी लगा दिया है, उसके साथ ही ये कनेक्ट हो गया है। अब इसके नीचे यहाँ पर स्लॉट पे रहता है स्टिक्स, तो इसको भी स्क्रू ही करना है, ज़्यादा कुछ इसको इशू नहीं होने वाला है। तो एक मैंने ये लगा दिया और ये दूसरा है। तो ये बस सेट हो गया। रिमोट जो है ये पूरी तरह से सेट हो चुका है, बस इसको करना है स्टार्ट। लेकिन उससे पहले मैं रिमोट का ओवरव्यू आपको बता देता हूँ थोड़ा थोड़ा। जैसे कि ये बताया, ये एनालॉग्स है, तो ये डायरेक्शंस और मूवमेंट कंट्रोल करता है। इसके साथ यहाँ पर एक कैमरा का स्विच है जो कि फ्लिप करता है वीडियो टू फोटो। ये पावर ऑन ऑफ का स्विच है, ये इंडिकेटर है अगर चार्जिंग का और पावर ऑन का बताएगा, जिसमें आ, ये चार्ज हो रहा है या पावर ऑन है या ऑफ है। ये वाला इमरजेंसी लैंडिंग का है। और यहाँ पर स्विच तीन मोड है, सिने मोड, नॉर्मल मोड और sports mode. Basically sports mode पे बहुत हाई स्पीड में भागता है, अप टू 71 किलोमीटर पर आवर्स पे भागता है। सिने पे स्मूथ हो जाता है सब कुछ, मूवमेंट, एंगल सब कुछ। और नॉर्मल नॉर्मल एक मीडियम पेस पे चलता है स्पीड पे, लेकिन मूवमेंट जो है थोड़े थोड़े जर्की होते हैं। तो मैं मोस्टली सिने यूज़ करता हूँ या फिर अगर वाइड एरिया है तो स्पोर्ट्स मोड पे यूज़ करता हूँ। साथ ही साथ इसके ऊपर भी कुछ कंट्रोल्स हैं, जैसे कि ये है, तो ये गिम्बल का मूवमेंट के लिए, अप एंड डाउन करने के लिए, गिम्बल का मूवमेंट करने के लिए है। और साथ ही साथ यहाँ पर फ़ोटो और पॉज बटन के लिए या फिर रिकॉर्ड बटन के लिए जिसे कहते हैं, उसको यूज़ करने के लिए है। अब आपको बताता हूँ ड्रोन के बारे में। जैसे कि मैंने बताया था प्रोपेलर मैंने इंस्टॉल कर दिया है, लेकिन वही कलर कोड होके देखिए, जैसे कि राइट आर्म पे ऑरेंज है और लेफ़्ट का बैक आर्म पे ऑरेंज है, तो ये वाला प्रोपेलर लिखा ही रहता है कि यहीं पर लगाना है। और ये दोनों जैसे कि ब्लैक है, ब्लैक पे, और इसको लगाना भी कुछ नहीं है, बस इसको निकाल के पुश करके यहाँ पर एक डायरेक्शन दिया हुआ है कि आपको क्लॉकवाइज मैं रोटेट करने से ये लॉक का साइन यहाँ पर दिखाया है। तो ये सारे ड्रोन्स पे यही रहता है, बस आपको इसको निकालना है और प्रेस करना है और इसको बस घुमा देना इसी तरीके से, तो एक बार में लॉक हो जाएगा। तो थोड़ा आपको ड्रोन का ओवरव्यू दे देता हूँ। अभी यहाँ पर देख सकते हैं ये गिम्बल और कैमरा एक मॉड्यूल है। तो ये वन इंच का सेंसर है, बहुत ही अच्छा खासा सेंसर है जो कि टेन बिट का वीडियो रिकॉर्ड करता है, अप टू 5.4 के थर्टी एफ पी एस तक है। यहाँ पर ये है बैटरी का प्लेसमेंट। तो ये मैंने बैटरी लगा हुआ दी है, तीन बैटरी मुझे मिले हुए हैं, तो इसको भी लगाना बहुत इजी है। जो इसका कनेक्शन पॉइंट है यहाँ पर, ये नीचे की तरफ रहेगा और इसको प्रेस कर देना है। और ये उसी तरह बटन है जिसको ऑन ऑफ करने के लिए काम आता है। इनफैक्ट बैटरी अगर चार्ज हुआ कि नहीं, चार्ज करते वक्त भी इसी से ही पता चलता है। सबसे ये ड्रोन का अच्छी बात है, यहाँ पर ये बैकवर्ड का दो सेंसर है, सामने पे चार सेंसर है। मतलब अगर ये टिल्ट करके भी जाता है या ऊपर करके भी जाता है तो एक दो तीन चार, चार सेंसर है। और इसका डाउनवर्ड सेंसर भी है। रात के समय में या जब ये लैंडिंग करता है, अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन या पानी जैसा चीज़ आता है तो ये लैंड नहीं करेगा। और उसके साथ ही यहाँ पर है मेमोरी कार्ड का स्लॉट। अब ये वाला चार्जर का स्लॉट है और उसके बैक साइड में जो है ये मेमोरी कार्ड का, मतलब एसडी कार्ड का स्लॉट है यहाँ पर। तो ये एसडी कार्ड इसमें देता नहीं है, हालांकि इसमें इनबिल्ट स्टोरेज है एट जी बी का, लेकिन मेरे हिसाब से अगर फाइव के या फोर के पे शूट करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन मिनट तक शूट कर सकते हैं। तो आपको एक एसडी कार्ड ख़रीदना पड़ेगा हाई स्पीड वाला। तो ये था एक छोटा सा ओवरव्यू ड्रोन के ऊपर। अब चलते हैं इसको कनेक्ट करके देखते हैं। तो चलिए अब दोनों को कनेक्ट करते हैं, उसके बाद मैं आपको ऐप के बारे में बताऊंगा। तो पहले ये ड्रोन को एक बार प्रेस करने से लाइट जलता है, लेकिन और एक बार प्रेस करके अगर उसको दबा देंगे हम तो ये ऑन हो जाता है। मतलब एक बार प्रेस करके और एक बार प्रेस करके होल्ड करना है, तब सारे ये जो गिम्बल है, देखिए गिम्बल का मूवमेंट होगा और प्रोपेलर का थोड़ा-थोड़ा मूवमेंट होगा, इससे पता चल जाएगा आपको ड्रोन ऑन हो गया। अब उसको फ्लैट सरफेस पे रखना है। अब मैं फ्लैट पे नहीं रख रहा हूँ, थोड़ा इंक्लाइंड होके है, लेकिन इंटैक्ट जो है ये फ्लैट ही रहेगा पूरा। अब ड्रोन का रिमोट भी जो है इसको भी इसी तरह से ही ऑन करना है, एक बार क्लिक फिर दूसरे बार क्लिक और होल्ड, तो ये हो जाएगा ऑन। अब चलते हैं, मैं यहाँ पर इसका स्क्रीन रिकॉर्ड भी स्टार्ट कर देता हूँ ताकि आपको बता पाऊँगा कि इसका ऐप कैसा दिखता है, इसका जो ऐप का इंटरफेस है वो एक्चुअली कैसा दिखता है।
Home point updated.
देखिए अब इसने भी आवाज़ कर दिया, तो मैं स्क्रीन रिकॉर्ड पे जाता हूँ। तो ये मेरा हो गया स्क्रीन रिकॉर्ड अभी। और चलिए चलते हैं ऐप के ऊपर, DJI का फ्लाई। तो ये रहा फ्लाई ऐप। तो ये पहले से ऑन था, अगर ऑन नहीं होता है तो इस तरह का इंटरफेस इंटरफेस दिखाई देगा आपको। जैसे कि मैंने आपको बताया, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके ही आपको DJI fly का ऐप मानना है। अगर आप आईफोन यूज़ करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जैसे कि इंटरफेस देख सकते हैं, आपको इसको कुछ नहीं करना है, ये अपने आप कनेक्ट हो जाता है। और कनेक्ट होने के बाद यहाँ पर गो फ्लाई का ऑप्शन देता है ये।
अगर आपका आपका कनेक्ट नहीं होता है तो अगर आप पहली बार लॉन्च कर रहे हैं तो डायरेक्शंस अपने आप देगा ये, क्योंकि पहले मैं पहले से कनेक्ट कर चुका हूँ तो मुझे नहीं पता चल रहा है, लेकिन आपका भी कनेक्शन करना बहुत ईजी है। उसमें ऑन स्क्रीन प्रोसेस देता है, उससे ईजीली आप कर सकते हैं। अगर आपको नहीं भी मिलता है, इसके मेन्यू पे जो यूज़र मैनुअल है उससे भी आप देख सकते हैं ईजीली। तो अब जो ये कनेक्ट हो गया है, चलते हैं इसके इंटरफेस के बारे में मैं आपको बताता हूँ। ये मैंने गो फ्लाई पे गया हुआ है और जैसे कि अभी देख रहे हैं बहुत अजीबो-गरीब सब ज़ीब्रास पैटर्न दिए होंगे, तो ये मैंने सारा ऑन कर दिया है। तो पहले इसको मैं ऑटो पे कर देता हूँ ताकि दिखे अच्छा, और यहाँ पर ऐसे रख देता हूँ तो कुछ ना कुछ आपको दिखता रहे। जैसे कि आप देख सकते हैं लेफ़्ट पे ये छोटा सा हिस्टोग्राम है, नीचे ये मैप है, तो ये मैप को मैं ऐसे रख सकता हूँ या फिर उसको एक और बार क्लिक करने से ये फुल स्क्रीन पे आ जाएगा, ऐसा कोई नहीं है। यहाँ पर मैं फिर से क्लिक करूँगा तो मैप आ जाएगा। मैप को ऑन रखना आपको बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब टेक ऑफ होता है कैमरा, मतलब ड्रोन जब टेक ऑफ होता है, वहाँ से वो जीपीएस कलेक्ट करता है इन्फॉर्मेशन, तो वापस उसको आने में बहुत सुविधा रहता है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये स्टोरेज बता रहा है, स्टोरेज थर्टी एट जी बी है, रेजोल्यूशन है, ये अप टू 5.4 के आप ट्वेंटी फोर एफ पी एस तक कर सकते हैं। सॉरी मैंने आपको थर्टी एफ पी एस बताया था, लेकिन five point four, twenty four F P S तक शूट होगा। लेकिन मैं मोस्टली शूट करता हूँ फोर के पे, फोर के ट्वेंटी फाइव एफ पी एस या थर्टी एफ पी एस पे, कभी-कभी मैं फिफ्टी एफ पी एस पे भी शूट करता हूँ। और उसके बाद ये एक्सपोजर कंपनसेशन है, तो मैं मोस्टली माइनस पॉइंट थ्री से माइनस पॉइंट सेवन पे रखता हूँ अगर ऑटोमेटिक पे उड़ाता हूँ। अगर मैं एनडी फिल्टर लगाता हूँ तो जनरली मैं इसको शटर स्पीड पे ले आता हूँ, ऑटो पे रख देता हूँ। कभी-कभी ये आईएसओ रहेगा हंड्रेड पे, शटर स्पीड रहेगा ऑटो पे, तो देखिए ऑटोमेटिक आ गया। इससे आपको एक रफ आइडिया हो जाए कितना मुझे रखना है। तो वन बाई ट्वेल्व फिफ्टी अभी बता रहा है शटर स्पीड, लेकिन एनडी फिल्टर अगर आप लगा देंगे सिक्स टॉप का तो सिक्स टॉप्स का वो एनहेंसमेंट आपको हो जाएगा। तो ये था सारा इन्फॉर्मेशन। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे मिडिल पे और साइड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको वाइट बैलेंस का ऑप्शन मिलेगा, आपका मेमोरी कार्ड का मिलेगा, कलर प्रोफाइल मिलेगा, डी लॉग आएगा, एच एल जी आएगा, नॉर्मल आएगा, एस टू सिक्सटी फाइव या एस टू सिक्सटी फोर भी आएगा, जिसके मतलब जो टेन बिट का कोडेक है उसका ही है वो। M P four M O V मैं मोस्टली एम ओ वी पे रखता हूँ ताकि अच्छे क्वालिटीज़ और आएँ, क्योंकि एम पी फोर एक प्रोसेस्ड फाइल रहता है। उसके साथ ही अगर यहाँ पर देखेंगे, जैसे कि एक रिमोट पे मैंने बताया था कैमरा फ्लिप का स्विच है यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो फ़ोटो मोड पे चला जाएगा। ये वीडियो मोड था, अगर वहाँ पर नहीं भी होता है तो भी कोई इशू नहीं है। ये रेड बटन जहाँ पर रिकॉर्डिंग का बटन है उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप फ़ोटो मोड पे जा सकते हैं, या फिर ये बटन को अगर क्लिक करेंगे तो ये फ्लिप भी हो सकता है।
तो अब फ़ोटो के ऊपर चलते हैं। तो फ़ोटो में बहुत सारे ऑप्शन है, आप चाहें तो सिंगल फ्रेम रख सकते हैं, स्मार्ट ले सकते हैं, ये इंटेलिजेंटली खुद ही लेगा, इन्फॉर्मेशन को कैप्चर करेगा। मैं मोस्टली ए ई बी पे रखता हूँ, मतलब ऑटो एक्सपोजर ब्रैकेटिंग पे, और फाइव शॉट्स रखता हूँ। जब यहाँ पर शॉट आप लेंगे, सपोज़ मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो ये पाँच शॉट ले जाता है। बेसिकली ये पाँच एक्सपोजर में शॉट ले जाता है। और दो stop plus two minus two plus one minus one और ज़ीरो एक्सपोजर में पाँच स्टॉप लेता है, ताकि आप लाइट रूम पे जाके इसको एक्सपोजर ब्लेडिंग या जिसको एच डी आर कहा जाता है आप कर सकें। उसके बाद बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आते हैं, तो पहले मैं आपको सेफ्टी के बारे में बताता हूँ। सेफ्टी में हमेशा आपको ये ऑब्स्टिकल अवॉइडेंस को ऑन ऑन रखना है। अगर ऑफ रखते हैं तो आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप कैसे उड़ाते हैं, कहीं पर भी क्रैश हो सकता है। तो मैं मोस्टली बाईपास रखता हूँ अगर मुझे नोन लोकेशन है। अगर अननोन लोकेशन है या कहीं पर पथरीला इलाका पे जाता हूँ तो मैं ब्रेक पे रख देता हूँ। ब्रेक पे रखने से वो सडनली ब्रेक ही लगा देगा, उसको क्रॉस नहीं करेगा। या फिर आप अगर मैनुअल पे उड़ाना चाहते हैं तो ऑफ पे रख सकते हैं, लेकिन ये बहुत रिस्क बढ़ भी जाता है। तो मोस्टली अभी मैं जैसे नोन लोकेशन पे हूँ तो बाईपास पे रख दूंगा, तो अगर सामने कोई पेड़ या कुछ भी आता है तो वो साइड से या ऊपर से या नीचे से अपने आप ले लेगा। अब ये डिसेबल साइडवेज फ्लाइट है, अगर इसको ऑन कर देते हैं तो मूवमेंट जो रहता है लेफ़्ट या राइट वो ऑफ हो जाएगा। उसके बाद डिस्प्ले रेडार मैप को हमेशा आप ऑन रखना है। Auto R T R T H जो है, रिटर्न टू होम ऑल्टीट्यूड है, वो 65 मीटर तक आके अपने घर को वापस आ जाएगा जहाँ से टेक ऑफ लिया था। उसके बाद मैक्स ऑल्टीट्यूड को हमेशा मैं 500 मीटर लेता हूँ। 500 मीटर हाइट तक आप ले सकते हैं और मैक्स डिस्टेंस है 8000 मीटर्स, यानी 8 किलोमीटर्स तक आप आराम से उड़ा सकते हैं। उसके बाद आता है नॉर्मल। उसके बाद आता है सेंसर्स के बारे में। तो सेंसर्स को कैलिब्रेट करना हो तो बहुत ही इजी रहता है, वो आपको बताऊंगा इसके बाद। मैं जब इसके इंटरफेस के बारे में आपको बता रहा हूँ, वो ख़त्म होने के बाद वो कॉम्पास कैलिब्रेट कैसे करते हैं उसके बारे में बताऊंगा। I am you, ये जो इसका चिपसेट है वो ओवरहीट होता है तो कभी-कभी मैसेज देता है वो नॉर्मल है या ओवरहीटिंग है, तो उसको भी कैलिब्रेट किया जा सकता है। बैटरी इन्फो है, हमेशा ऑन रहता है बैटरी इन्फो के बारे में, ये बैटरी के बारे में बता रहा है। बैटरी सेल स्टेटस मतलब जो इनबिल्ड में बैटरी सेल लगा है उसके बारे में बताता है। ऑक्सिलरी लाइट अगर आप रात के समय पे उड़ाते हैं तो इसको ऑन कर सकते हैं, जैसे कि देखिए अभी ये ऑन हो गया लाइट। अब मैं इसको चाहूँ तो ऑटो पे भी रख सकता हूँ या ऑफ पे रखूँगा या फिर फिर से ऑन रखूँगा। अभी फ़िलहाल मैं इसको ऑफ पे रख रहा हूँ। और इसके बाद एयरक्राफ्ट एलईडी भी है, ये जो ग्रीन लाइट जल रहे हैं ये एलईडी सारे अभी ऑन हो गए हैं। इसको मैं ऑटो पे रखता हूँ, दिन के टाइम पे वो ज़्यादा यूज़ नहीं होता है, रात के टाइम पे ज़्यादा यूज़ होता है।
उसके बाद बस इतना ही था। अगर ड्रोन आपका कहीं पर गुम हो जाता है तो फाइंड माई ड्रोन करके आप इजीली एक कोशिश कर सकते हैं। अगर दूर पे गिरा है तो मिलना मुश्किल है, पानी के अंदर अगर गिरता है तो मुश्किल होता है, लेकिन हाँ एक नोन लोकेशन है और कहीं पर दूर पे इमरजेंसी लैंडिंग कर दिया बैटरी ख़त्म होने के कारण, तो आप उसको ईजिली ढूंढ सकते हैं। यहाँ पर एडवांस सेफ्टी सेटिंग्स आता है, तो ये प्रोपेलर का साइन है। अगर आप दोनों प्रोपेलर को आ, एक डायरेक्शन पे आप लोगे, अगर आप देख सकते हैं जैसे कि ये दोनों एंगल जो दिखाया हुआ है, ये दोनों एंगल पे लोगे तो प्रोपेलर बंद हो जाएगा। और इमरजेंसी दोनों साइड पे अगर करते हैं हम लोग तो वो इमरजेंसी कंडीशन पे वो नीचे होवर कर जाएगा। तो ये था अपना सेफ्टी के ऊपर। कंट्रोल के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर यूनिट्स मेट्रिक पे है, मतलब मीटर पे है या किलोमीटर, आप जो चाहें उस पर रख सकते हैं। डिस्टेंस रीडिंग, डिस्प्ले जो मैं लार्जर टेक्स्ट रखा हूँ क्योंकि मैं चश्मा पहनता हूँ तो मुझे थोड़े बड़े बड़े साइज चाहिए होते हैं। सब्जेक्ट स्कैनिंग मैं ऑफ रखता हूँ। गेन एंड एक्सपो ट्यूनिंग, ये थोड़े थोड़े ये एडवांस होने के बाद ही आपको पता चलेगा कि आपका मूवमेंट को, जितने भी मूवमेंट सारे हैं, सिने नॉर्मल स्पोर्ट्स मोड में तीनों पे है, ये देख सकते हैं आप। इसका जो होवरिंग है, मतलब आप आगे जाएगा, पीछे जाएगा, ऊपर जाएगा, कैमरा रोटेट करेगा, लेफ्ट राइट स्टेप करेगा, आप इसके स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं ये सारे। तो ये एक वीडियो के अंदर मैं बता नहीं सकूंगा, आप कमेंट सेक्शन में बताइए आपको इसके बारे में जानना है तो इसके बारे में मैं डेडिकेटेड वीडियो आपको लेके आऊँगा, क्योंकि आज जो ये बेसिक एक बिगिनर्स लोगों की वीडियो है या फिर जो एक ड्रोन खरीद चुके हैं लेकिन मुश्किल हो रहा है उड़ाने में, उनके लिए है, तो इसलिए ये सब मैं कवर नहीं करूँगा। अब गिम्बल मोड मैं हमेशा फॉलो मोड पे रखता हूँ, चाहे तो आप एफ पी भी रख सकते हैं, लेकिन एफ पी बी मोड पे क्या होता है, हॉराइजन जो है वो टेढ़ा हो जाता है, वो मुझे सिनेमेटिक फील नहीं देता है, तो मैं फॉलो मोड पे हमेशा रखता हूँ। अलाउ अपवर्ड गिम्बल रोटेशन, जो गिम्बल का रोटेशन है ये ऊपर नीचे ही होगा, उसको अलाउ करना है हमेशा, तो बहुत जगह काम आता है। गिम्बल का भी कैलिब्रेशन ऐसा ही होता है। अब स्टिक मोड ये आपके कन्वीनियंस के हिसाब से रखेंगे, जैसे कि ये बता दिया है, देखो आप लेफ़्ट स्टिक और राइट स्टिक्स में क्या होता है मेनली। तो अगर लेफ़्ट में टर्न करता हूँ तो लेफ़्ट टर्न करेगा, मतलब ऐसा रोटेट करेगा, इस तरह से रोटेट करेगा। अगर राइट करता हूँ तो इस तरह से राइट रोटेट करेगा। ये एक्सेंट कर रहा है मतलब ऊपर जाएगा, और डिसेंड मतलब नीचे आएगा। ये होता है राइट, जो लेफ़्ट स्टिक है उसका काम, मतलब ये स्टिक यही करेगा, रोटेट और ऊपर नीचे जाने का काम करेगा। अब जो राइट स्टिक है इसका काम ये है, अगर आगे बढ़ाते हैं आप तो ये फॉरवर्ड जाएगा, पीछे बढ़ाते हैं तो पीछे जाएगा, लेफ़्ट करते हैं तो ऐसा जाएगा, और लेफ़्ट करेंगे तो सीधा ऐसा जाएगा, और राइट करेंगे तो ऐसा जाएगा, साइडवेज जाएगा। अब जो मूवमेंट होता है ये दोनों कंट्रोलर को अगर बैलेंस करके आप यूज़ करते हैं, जैसे कि ऐसे ऐसे या ऐसे करके, आपको वो भी बताऊंगा मैं, तो आपको वो सिनेमेटिक मूवमेंट मिल सकता है। मतलब मुझे साइड भी जाना, रोटेट भी करना है, गिम्बल नीचे भी करना है, तो तीनों मैं फिंगर को यूज़ करके वैसे मूवमेंट्स ला सकता हूँ। जैसे कि मेरे मोस्ट वीडियोस पे आप डायनामिक वीडियोस पाएंगे, कभी स्टिल एक डायरेक्शनल नहीं रहता है, थोड़ा थोड़ा टर्न करता रहता भी है, आगे भी चलता रहता है और गिम्बल मूवमेंट भी करता रहता है। तो वो काम करता है इसी मोड से ही, मतलब ये कस्टमाइजेशन आप कर सकते हैं। तो ये था कंट्रोल के ऊपर। अब कैमरा के ऊपर सारा सेटिंग्स है। मैं हमेशा जेपैग रॉ पे रखता हूँ, फोटो थ्री इस टू टू पे रखता हूँ, एंटी फ्लिकर ऑटो पे रहता है, फ्लिकरिंग करना है या नहीं। अगर आपका आप जान के फिफ्टी हर्ट्ज़ पे रखेंगे तो बेटर रहता है, क्योंकि इंडिया पे फिफ्टी हर्ट्ज़ ही काम करता है। हिस्टोग्राम ऑन है, पीकिंग लेवल मैं लो पे रखता हूँ जहाँ पर फोकस रहेगा। ओवर एक्सपोज का वार्निंग भी ऑन है, और ग्रिड लाइन्स हमेशा मैं ये तीनों रख देता हूँ, डायगोनल्स पे भी रहेगा, रूल्स ऑफ थर्ड भी रहेगा, और जो स्पॉट मीटरिंग रहता है वो भी ऑन रहता है। फ्रेम गाइड भी आ, मैं नहीं ऑन रखता हूँ क्योंकि मेरे पास तो तीनों ग्रिड लाइंस मिल चुके हैं, तो मुझे फ्रेमिंग और कंपोजिशन करने में ईजी हो ही जाता है। और एसडी कार्ड पे यहाँ पर मैंने अपना स्टोरेज रखा हुआ है। कैश when recording, आप चाहें तो कैश को ऑन कर सकते हैं, वो एसडी कार्ड पे या फिर अपने स्मार्टफोन पे रिकॉर्ड हो सकता है। अब ट्रांसमिशन पे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पर डेफिनेशन स्मूथ पे रख दिया हूँ मैं, और जो फ्रीक्वेंसी हुआ है वो डुअल बैंड पे रखते हैं। कई कई जगह पे 5.8 गीगा सपोर्ट नहीं करता है, तो वो बेसिकली 2.4 पे करना पड़ता है। अगर दो, दोनों डुअल बैंड नहीं होगा तो कभी कभी डिस्कनेक्ट हो जाता है, तो डुअल बैंड कर देने से वो अपने आप खुद ही डिसाइड करेगा कौन से एरिया पे कौन सा बैंड रखना है। अब चैनल मोड पे उतना जाना नहीं है। एंड दिस इज़ अबाउट, ये इन्फॉर्मेशन है आपके ड्रोन के बारे में और रिमोट कंट्रोल के बारे में। तो ये था सारा इन्फॉर्मेशन। और जो इन कैमरा ऐप है उसका एक छोटा सा इन डेप्थ अबाउट कि कैसा क्या करना है, तो आई थिंक ये ठीक ही रहेगा इतना पे। और तो चलिए अब चलते हैं ड्रोन को उड़ा के देखते हैं और इसके कंट्रोल्स कैसे होने वाले हैं उसके बारे में देखते हैं। उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ एनडी फिल्टर कैसे लगाते हैं। अब ये इसके साथ एनडी फिल्टर आता है। अगर आप फ्लाईमोर कॉम्बो लेते हैं DJI air 2s के साथ, अगर आप सिंगल एक ड्रोन और बैटरी और आरसी लेते हैं तो उस पर नहीं आएगा। ये फ्रीवेल कंपनी का है और इसके साथ ही बढ़िया सा केस दिया हुआ है और इसके अंदर चार एनडी फिल्टर्स दिए हुए हैं। एक तो फिल्टर लगा हुआ है जो प्लेन उसका कैप है, उसके साथ एक फोर स्टॉप का, एट स्टॉप का, सिक्सटीन स्टॉप्स का, थर्टी स्टॉप्स का। आप देख सकते हैं इसका क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। ढाई साल हो गया है मैं यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छा है। तो चलिए इसको लगाने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। और लगाने से पहले make sure to switch off your drone, क्योंकि उस पर गिम्बल का मूवमेंट है तो और गिम्बल को डैमेज कर सकता है, तो उसको ऑफ कीजिए, उसके बाद लगाइए। तो जैसा कि मैंने ड्रोन को ऑफ कर दिया है और ये गिम्बल का कवर मैंने निकाल दिया, इसको रखना यहाँ पर है और इसको बहुत ही इजी तरीके से लगाने होगा, जैसे कि मैं आपको सामने ला के बता दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं ये खाली है अभी और यहाँ पर चार सॉकेट हैं गिम्बल पे, एक दो तीन चार, तो उसी गैप पे इसको लगाना है आपको। तो यहाँ पर मैंने इसको लगा दिया और कुछ करना नहीं है, बस क्लॉकवाइज डायरेक्शन पे इसको पुश करना है और देखिए ये गिम्बल पे लग गया। तो चलिए अब फ़िलहाल इसको उड़ा के देखते हैं।
Home point updated.
तो मैंने अभी ये ड्रोन को ऊपर एक्सटेंड कर दिया है। तो चलिए पहले जल्दी से मैं आपको कंट्रोल्स के बारे में बता सकता हूँ। आप मेरा स्क्रीन रिकॉर्ड पे देख पा रहे होंगे। अब ये वाला लेफ़्ट मैंने आपको बताया था, अगर ऊपर करता हूँ तो ऊपर जाएगा, नीचे करूँगा तो नीचे जाएगा, लेफ़्ट करूँगा राइट लेफ़्ट टर्न करेगा मतलब रोटेट करेगा, और राइट करूँगा तो राइट रोटेट करेगा। और ये आगे जाएगा, ये पीछे जाएगा, ये लेफ़्ट जाएगा, ये राइट जाएगा। तो चलो आपको धीरे धीरे बता ही देता हूँ मैं। देखिए जैसे कि अब मैं राइट की तरफ मोड़ रहा हूँ लेफ़्ट एनालॉग पे यहाँ पर, तो ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे राइट की तरफ मुड़ रहा है। सिमिलरली लेफ़्ट की तरफ अगर मोड़ता हूँ तो ये लेफ़्ट की तरफ मुड़ता है। अगर ऊपर दबाता हूँ तो देखिए ये ऊपर जाता है। वैसे ही नीचे जाता हूँ, ये वाला कैमरा ये मूवमेंट नीचे ही करता है। सिमिलरली अगर मैं ये आगे बढ़ाता हूँ तो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, अब ये स्पीड पे मैं स्पोर्ट्स मोड पे करता हूँ तो आपको पता चल जाएगा स्पीड में, देखिए आगे जा रहा है। सिमिलरली पीछे करता हूँ तो ये पीछे आएगा, और जब राइट करूँगा तो कोई डायरेक्शन चेंज नहीं करके, मतलब बिना रोटेशन वो ऐसे ही करके मूव करते चले जाएगा। ये राइट पे मूव कर रहा है और ये ऐसे लेफ़्ट पे मूव करेगा। तो फ़िलहाल मैं इसको सिने मोड पे ले आता हूँ, क्योंकि स्पोर्ट्स मोड पे करने से बैटरी भी डबल स्पीड में ड्रेन होता है, और एक चीज़ भी हो जाता है कि ऑब्स्टेकल अवॉइडेंस उसमें बंद हो जाता है। तो अगर कोई चिड़िया पक्षी भी अगर ऊपर आता है टकरा भी सकता है उससे, या फिर कोई पेड़ भी आ जाता है तब भी टकरा सकता है। तो मैं सिने मोड पे ले आया हूँ। अब ये देख सकते हैं एक ये वाला जो मैंने बटन बताया था, ये अगर मैं नीचे करता हूँ तो गिम्बल नीचे जाता है, अगर इसको ऊपर करता हूँ तो ऊपर जाता है। तो चलिए अब ये सारे कंट्रोल्स को मिला के कुछ ड्रोन्स यूज़ करते हैं। और देखिए मैं डायनामिक कंट्रोल्स ही अभी करूँगा, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे अभी अब ये सीधा भी जा रहा है और इसके साथ मैंने अगर गिम्बल को नीचे की तरफ किया तो ये सीधा जा जा के नीचे करेगा। तो ये किसी इंट्रोडक्शन शॉट में बहुत यूज़ होता है। अब जैसे कि अब चलते हैं कहीं और पे। अब मुझे ये मिडिल पे रखना है, ये छोटा सा जो आइलैंड है, और इसके साथ अभी मुझे रिकॉर्ड करना है। मैं राइट साइड पे भी लूँगा और लेफ़्ट टर्न भी करूँगा। तो देखिए अब ये धीरे धीरे राइट जाना स्टार्ट हो गया है और साथ ही साथ मैं इसको टर्न भी कर रहा हूँ लेफ़्ट की तरफ। सिमिलरली हम उसको ऑपोजिट डायरेक्शन में भी कर सकते हैं, मतलब लेफ़्ट की तरफ वो साइडवेज जाएगा और मैं ये राइट लेफ़्ट स्टिक से अगर राइट की तरफ करता हूँ तो रोटेट राइट की तरफ करेगा। जैसे कि ये वाला शॉट देखिए आप, इसको स्पोर्ट्स मोड करता हूँ थोड़ा फास्ट हो जाएगा। अब उसी के साथ ही अब देखिए हुआ ना, मतलब ये शॉट अगर आप कोई चीज़ आपको सेंटर पे, जैसे कि कोई मॉन्यूमेंट है या कोई आर्किटेक्चर है या कोई सब्जेक्ट है, कोई पर्सन है, उसको मिडिल पे रख के आपको उसके ऑर्बिट पे दिखाना चाहते हैं तो आप ऐसा शॉट इजीली ले सकते हैं। अब सिमिलरली मोस्टली मैं ऐसा सीधे शॉट भी लेता हूँ, सीधे लेता रहता हूँ। अगर मुझे कहीं पर कोई पॉइंट पे लगा कि नीचे एक अच्छा पॉइंट है जो कि फोकस होना चाहिए या उसको सेंटर ऑफ अट्रैक्शन मिलना चाहिए, जैसे कि ये पानी का सोर्स आ गया और नीचे जा रहा है जा रहा है और तुरंत मुझे लगे कि फ्रेम से बाहर जा रहा है लेकिन उसको मुझे फ्रेम के अंदर रखना ही है, तो मैं ये गिम्बल का जो अपवर्ड और डाउनवर्ड रोटेशन है मैं उसको ऑन कर सकता हूँ। आप देखें ना, जैसे ये भी शॉट बहुत ही अच्छा लगता है किसी को फोकस में रखना है तो। एक और जो शॉट है मैं मोस्टली यूज़ करता हूँ, डाउनवर्ड से अपवर्ड गिम्बल रोटेशन होगा और फॉरवर्ड जाते रहेगा। जैसे कि ये एक शॉट है, आप देख रहे हैं नीचे का सारा एलिमेंट्स दिखाई दे रहा है, यहाँ पर ये रास्ता दिखाई दे रहा है। इसके साथ ही मैं अब ऊपर रोटेशन भी कर रहा हूँ।
राइट। इसमें भी ये भी एक एस्टेब्लिशमेंट काइंड ऑफ शॉट देने में बहुत ही अच्छा रहता है, रियल इस्टेट्स पे बहुत ही अच्छे काम आते हैं। और इसके साथ ही एक और चीज़ भी रहता है जो कि मैं मोस्टली यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन एज ए बिगिनर आपको यूज़ करना चाहिए। इसमें यहाँ पर बहुत सारे मास्टर शॉट्स या क्विक शॉट्स भी दिए रहते हैं। मास्टर शॉट्स मतलब बेसिकली ये टाइम कंज्यूमिंग है, शायद मेरा बैटरी उतना देगा नहीं, लेकिन जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मेरे स्क्रीन पे ये बता रहा है करेगा क्या, ये मल्टीपल एंगल्स पे मल्टीपल डिज़ाइन के शॉट्स ले लेगा, 10 से 12 शॉट्स ले लेगा और आपको एक वीडियो फाइनल आउटपुट बना के देगा। आप क्विक शॉट्स भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ये देख सकते हैं आप, अगर आप ड्रोन ही यूज़ करते हैं तो आपका सेंटर पे रख के ड्रोन पीछे की तरफ और ऊपर की तरफ जाएगा। अब रॉकेट पे देख सकते हैं आप, इस तरह के शॉट जाएगा ऊपर, सीधे डाउनवर्ड करके गिम्बल को ऊपर जाएगा। अब सर्किल मैं मोस्टली यूज़ करता हूँ, लेकिन मैनुअली यूज़ करता हूँ, मैं यहाँ का क्विक शॉट यूज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि क्विक शॉट्स पे जो है वो फुल एचडी पे रिजल्ट देते हैं, लेकिन मैं फोर के पे मैनुअली कंट्रोल करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जैसा मैंने अभी आपको कुछ समय पहले बता रहा था और जो एंगल के शॉट मैंने आपको बता रहा था, इस पर ये वही कर देता है। आपको सिलेक्ट करना है। चलो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके। अब मैं इसको मिडिल पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, ये रास्ते को, और उसके बाद अब सब्जेक्ट लॉस्ट हो गया है क्योंकि यहाँ पर विजिबल सब्जेक्ट कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। जैसे कि चलो मैं ये छोटा सा आइलैंड को यहाँ पर रखता हूँ। शायद कॉन्ट्रास्ट के लैक के कारण ये मुझे उतना अच्छी तरह से नहीं हो रहा है ये करने। अब देखते हैं जहाँ पर ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट है वहाँ पर रखते हैं। सब्जेक्ट पता नहीं लॉस्ट क्यों हो रहा है इतना, आई थिंक हवा के कारण, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ चल रहा है हवा। तो कोई और एक जगह लेते हैं। अब देखिए ये सिलेक्ट कर गया। अब बस स्टार्ट करना है यहाँ पर और ये तीन सेकंड के अंदर शॉट लेना स्टार्ट कर देगा। आप देखिए, आप देख सकते हैं धीरे धीरे डायरेक्शन ये चेंज कर रहा है। आपको पता कैसे चलेगा, नीचे डिस्टेंस जो डी दिखा रहा है वहाँ पर 244, 251, 2, ये डिस्टेंस देखिए आप चेंज हो रहा है। हाइट वही मेंटेन करेगा लेकिन डिस्टेंस ये चेंज होता रहता है। और देखिए धीरे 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 ये चेंज हो रहा है।
तो सिक्स परसेंट हुआ है। इसको शायद मेरा जो थर्टी सेवन परसेंट बैटरी बचा है और ये सेवन परसेंट एट परसेंट ही हुआ है, तो इसमें आई थिंक बैटरी ड्रेन हो जाएगा, लेकिन मैं इसको कैंसिल कर दे रहा हूँ। तो वो छोटा सा ये बेसिकली आपको एक तरीका बताना था, क्योंकि ये बैटरी भी मैं अभी स्पोर्ट्स मोड पे उड़ा रहा हूँ तो बैटरी बहुत ज़्यादा जल्दी ड्रेन कर रहा है। और उसी के साथ कुछ और क्विक मोड्स भी हैं, जैसे कि आप ये हेलिक्स कर सकते हैं, तो स्पीड मोशन पे वही करेगा, आपको सेंटर पे रख के सर्किल लेगा एक तरफ से। उसके बाद एस्टेरॉयड है, एस्टेरॉयड का फंक्शन भी उसी तरीके से है, जैसे कि देख सकते हैं आप, एक ले के आपको अर्थ के फॉर्मेट में एक बना देगा। ये बहुत पुराना DJI का एक क्विक शॉट पे आता है। तो बस इतना ही था। मैं मोस्टली यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, लेकिन make sure to enable all the obstacle avoidance, क्योंकि ड्रोन मतलब कुछ भी हादसे हो सकते हैं। मैं ऊपर जा नहीं सकता, कोई भी ऊपर जा नहीं सकता उतना, तो कुछ भी हो सकता है, तो आपको बस देख के करना है। तो ये था क्विक शॉट्स और इंटरफेस और कैसे उड़ाते हैं उसके बारे में। तो ये था एक in depth video about drone flying. अगर आप बिगिनर्स हो या फिर एक ड्रोन्स आप नए खरीदे हो लेकिन मुश्किल हो रहा है आपको उड़ाने पे, या फिर जो इसके इनसाइट्स है इन डेप्थ हैं और आपको बोर लगता है यूज़र मैनुअल पढ़ने पे, तो शायद आपके लिए अच्छा वीडियो बना होगा। आप अगर मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं बहुत सारे ट्यूटोरियल्स और ऐसा रिव्यूज़ या फिर जो नेसेसिटीज़ होते हैं फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी में उसको शेयर करना पसंद करता हूं और काफ़ी लोग पसंद भी करते हैं। एक मैंने प्रीवियसली एक ड्रोन का वीडियो बनाया हुआ था, मैंने आपको पहले बता चुका है। अगर फिर भी आप नहीं जानते आप जाके देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर। काफ़ी लोगों का उसमें आ, शेयर मिला है, लाइक्स मिले हैं और काफ़ी लोगों ने इंटरेक्ट भी किया हुआ है, तो वो वीडियो भी आप जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो से आपको कैसा क्या फ़ायदा हुआ, कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिले या नहीं about the movements in drones, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं सिनेमेटिक वीडियो बनाने के लिए, तो आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन पे बताइए। तो बस चैनल को मेरा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, किसी ज़रूरतमंद को शेयर कीजिए, और क्या चाहिए, क्योंकि एक जितना बड़ा परिवार हम लोग का बनेगा, हम लोग सारे उतने नॉलेज शेयर कर सकते हैं, सब के सब, और कुछ ना कुछ अपने बीच में ही जान सकते हैं।
So that was all about the video. So it's your Layman photographer Amit signing off and take care.